Good morning students. God bless you all. I hope you are fine at home. Thought of the day is behind every good kid is a great mom. तो स्टूडेंट्स आज के थॉट का मतलब आप क्या समझे? बताइए, कुछ थॉट का मतलब समझे? तो मैं बता रही हूँ, कोई भी अच्छे बच्चे के पीछे एक बहुत ही अच्छी माँ होती है। माँ ही बच्चों की प्रथम शिक्षिका होती है, इसलिए हमें माता का आदर और सम्मान करना चाहिए, ओके? तो स्टूडेंट्स सब थोड़ा सा पढ़ाई पे आ जाते हैं। Now pen page number eleven, okay? Chapter six. Chapter क्या है? सिक्स, इन द kitchen, है ना? kitchen क्या होता है? kitchen समझते हैं कि kitchen क्या होता है? kitchen जहाँ की खाना बनता है ना, मम्मा खाना बनाती है ना kitchen में, रसोई घर, हिंदी में क्या बोलते हैं? रसोई घर, है ना, kitchen. तो आइए यहाँ पे देखते हैं कि kitchen में क्या-क्या पाया जाता है। आप अपने kitchen में क्या-क्या चीज़ देखते हैं, कौन से थिंग्स देखते हैं। तो मैं यहाँ बुक में थोड़ा सा पढ़ा रही हूँ, उसके बाद फिर आगे बताऊँगी, ओके? तो आ जाइए। Name the things you can find in your kitchen. Name the things, है ना, तो वो थिंग्स के बारे में आप बताइए। फाइंड इन योर kitchen, जो आपके kitchen में क्या-क्या आप देखते हैं, क्या पाया जाता है। आप यहाँ पे kitchen देख रहे हैं ना, तो आप इसमें देखिए कि क्या-क्या यहाँ पे है, आपके kitchen में यहाँ पे क्या-क्या चीज़ रहता है। तो देखिए यहाँ पे मैं फर्स्ट में मैं बता रही हूँ लैम्प, क्या है? लैम्प। ये यहाँ पे पिक्चर देखिए, आइडेंटिफाई कीजिए, ये पिक्चर को हम क्या बोलते हैं? लैम्प। लैम्प का स्पेलिंग देखिए, पढ़ने के साथ साथ स्पेलिंग को भी लर्न करना है स्टूडेंट्स, है ना। तो मैं देखिए बता रही हूँ, अलग-अलग करके मैं बताऊंगी स्लोली, आप उसको ध्यान से सुनेंगे। L A M P, lamp. क्या ये पिक्चर है? Lamp. L A M P, lamp. Okay, next आ जाती हूँ मैं, स्पून्स, है ना। स्पून किसको बोलते हैं? चम्मच। आप लोग के kitchen में चम्मच रहता है ना, तो यहाँ पे देखिए स्पून्स का स्पेलिंग क्या होता है, S P O O N S, spoons. इसको अलग-अलग भी करके याद कर सकते हैं, अगर बड़ा स्पेलिंग है ना तो इसको अलग-अलग करके भी याद कर सकते हैं। S P O O N S, spoons. Spoons means क्या हो गया? बहुत सारे चम्मच है ना, स्पून्स। नेक्स्ट आ जाते हैं फॉर्क्स। यहाँ पे देखिए फॉर्क क्या है? F O R K S, forks. क्या हो गया? F O R K S, forks. तो नेक्स्ट आगे आती हूँ मैं। अब आ जाइए यहाँ पे, इसको देखिए, इसको हम लोग मिक्सी भी बोलते हैं ना, इसको क्या बोलते हैं? मिक्सी, मिक्सर ग्राइंडर। मिक्सर को देखिए, एम पिक्चर को पहले आइडेंटिफाई इसको अच्छे से कीजिए आप, मिक्सर ग्राइंडर। ओके, तो मैं आती हूँ, देखिए यहाँ पे प्ले मिक्सर का स्पेलिंग पहले याद करना है ना, M I X E R mixer. यहाँ पे देखिए M I X E R mixer. Grinder, G R I G R I N D E R grinder, mixer grinder. Next आगे आ जाते हैं, यहाँ पे देखिए हम लोग ओवन भी बोलते हैं ना, लेकिन यहाँ पे माइक्रोवेव ओवन लिखा हुआ है। सिर्फ ओवन ही हम लोग याद करते, इतना लंबा याद नहीं करना है ना। O V E N oven, O V E N oven. Okay, next आ जाती हूँ मैं। अब यहाँ पे देखिए इसको फ्रिज बोलते हैं, यहाँ पे रेफ्रिजरेटर है, उसको हम लोग फ्रिज भी बोलते हैं ना। रेफ्रिजरेटर कितना लंबा स्पेलिंग, इसको याद करने में आप लोग को थोड़ा टाइम लग जाएगा, दिक्कत भी महसूस होगी, लेकिन यहाँ पे रेफ्रिजरेटर लिखा हुआ है, इसको हम लोग फ्रिज भी बोलते हैं, हो ना। तो देखिए यहाँ पे spelling R E F R I refri. फिर मैं एक बार रिपीट करती हूँ, R E F R I refrigerator, G E R A T O R refrigerator. मैं एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ रेफ्रिजरेटर को, देखिएंगे आप, R E F R I G E R A T O R, क्या हो गया? रेफ्रिजरेटर, जिसको कि फ्रिज भी बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे आ जाती हूँ। यहाँ पे देखिए टोस्टर क्या है, इसमें क्या होता है? ब्रेड टोस्ट होता है ना, ब्रेड जो हम लोग सेकते हैं इसको टोस्टर भी बोलते हैं। तो स्पेलिंग देखिए यहाँ पे T O A S T E R toaster. T O A S T E R क्या हो गया? टोस्टर। ओके, नेक्स्ट आ जाती हूँ। यहाँ पे देखिए, ये क्या चीज़ है? स्टोव, जिसको कि हम गैस स्टोव भी बोलते हैं। तो ये स्टोव है। स्टोव का स्पेलिंग देखिए, जिस पे खाना बनता है ना, आप लोग की मम्मा खाना क्या चीज़ पे बनाती है? गैस स्टोव पे बनाती है ना। तो देखिए स्पेलिंग यहाँ पे क्या है, आइडेंटिफाई करेंगे पिक्चर को। देखिए stove, S T O V E, stove. फिर से देखिए स्टोव को, S T O V E, क्या हो गया? स्टोव। अब यहाँ पे देखिए आप पिक्चर को आइडेंटिफाई करेंगे, स्टोव के ऊपर में क्या रखा हुआ है? आप देखिए कुछ रखा हुआ है, पैन। क्या रखा हुआ है? पैन। मम्मा इसमें चाय बनाएगी, है ना। पैन रखा हुआ, क्या है? पैन। पैन का स्पेलिंग बोलेंगे आप लोग, देखेंगे ध्यान से, पी ए एन, पैन। क्या हो गया? पैन। स्टोव के ऊपर में क्या रखा हुआ है? पैन। नेक्स्ट आगे आ जाती हूँ, आप यहाँ पे देखेंगे सिंक। सिंक किसको बोला जाता है बताइए? सिंक आप लोग देखे हैं? kitchen में बेसिन जो होता है ना, वहाँ पे नल लगा हुआ होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पे? सिंक। क्या बोलते हैं? सिंक। सिंक का स्पेलिंग देखिए, S I N K, sink. S I N K, sink. आप लोग के kitchen में सिंक है ना, देखेंगे आप लोग, है ना, अपने kitchen में। तो नेक्स्ट आ जाती हूँ, अब यहाँ पे देखेंगे आप कवर्ड। क्या है? कवर्ड। कवर्ड का स्पेलिंग देखेंगे आप, C U P B O A R D, cupboard. ये kitchen में रहता है ना, ये खाना खाना जैसा बना हुआ रहता है और बंद करने वाला अलमीरा जैसा रहता है, उसको क्या बोला जाता है? कवर्ड। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, पहले मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, यहाँ पे देखेंगे, ये पिक्चर को आइडेंटिफाई कीजिए। पिक्चर क्या चीज़ का है? चेयर। पिक्चर क्या चीज़ का है? चेयर। चेयर का स्पेलिंग क्या होता है देखेंगे आप, C H A I R, chair. Chair का स्पेलिंग फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, C H A I R, chair. Chair means क्या हो गया? कुर्सी। ओके, नेक्स्ट मैं आगे आती हूँ, टेबल। ये क्या हो गया? टेबल। टेबल पे kitchen में, टेबल में हम लोग खाना खाते हैं ना बैठ करके, यहाँ पे देखेंगे टेबल पे बहुत सारा चीज़ रखा हुआ है ना, तो टेबल का स्पेलिंग देखेंगे आप, T A B L E table, T A B L E table. Chair हो गया, टेबल हो गया। नेक्स्ट देखिए अब टेबल के ऊपर में क्या रखा हुआ है, सो देखिए आप, फ्रूट्स, यहाँ बहुत सारे फ्रूट्स रखे हुए हैं ना। फ्रूट्स का देखिए यहाँ पे F R U I T S fruits, बहुत सारे फ्रूट्स रखे हुए फ्रूट है ना, तो हम इसके लिए फ्रूट्स बोल रहे हैं। F R U I T S fruits. अब यहाँ पे देखिए ये टी पॉट है, है ना, इसको केटली भी बोला जाता है ना टी पॉट को। तो देखिए spelling K E double T L E kettle है ना, K E double T L E kettle, इसको टी पॉट भी बोला जाता है। तो स्टूडेंट्स आप लोग ये सब देख लिए, लैंप हो गया, स्पून्स हो गया, फ्रॉक हो गया, फॉर्क हो गया, सिंक है, पैन है, टोस्टर है, मिक्सर ग्राइंडर है, ओवन है, रेफ्रिजरेटर है, कवर्ड है, केटली है, फ्रूट्स, टेबल, चेयर। तो आप जो भी स्पेलिंग है सारे स्टूडेंट्स आप लोग जो छोटा छोटा स्पेलिंग है ना सबको लर्न करेंगे। पेन हो गया, सिंक हो गया, स्टोव हो गया, तो आप लोग ये सब लर्न करेंगे, है ना। Okay bye students, have a nice day, bye.